CSS के इस वीडियो में हम देखेंगे ब्लॉक प्रॉपर्टीज और ब्लॉक प्रॉपर्टीज से मेन्यू बार कैसे बनाते हैं, ब्लॉक्स कैसे बनाते हैं, ये हम देखेंगे। तो आप जो है बने रहे मेरे वीडियो में वीडियो में लास्ट तक बने रहें। मैं एक फ़ाइल यहाँ पे लिया हूँ, फाइल को सेव कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं अपने फाइल का नाम देता हूँ D U R G E S H, Durgesh, ये मेरा नाम है, मैंने इस नाम से फाइल बनाई है और यहाँ पे मैं इसे सेव कर देता हूँ और ये फाइल मेरी बन चुकी है। <clears throat> अभी क्या करना है, इस फाइल में हम कोडिंग करेंगे। ये नोटपैड प्लस प्लस की फाइल है। अगर आपको बेसिक जानना है तो हमारे प्रीवियस प्रोफाइल्स यानी प्रीवियस प्लेलिस्ट को ज़रूर प्ले करें। यहाँ पे आते हैं S T M L, S T M L. अगर HTML के बारे में जानना है तो HTML के प्लेलिस्ट को प्ले करें और सीखें। हेड <clears throat> अच्छी ए टी हेड हेड, इसके बाद से हमारा बॉडी आ जाएगा, body and again body body. अब क्या करना है, इसमें हमें स्टाइल के बारे में लिखना है, यानी CSS style लिखना है। तो स्टाइल लिखने के लिए स्टाइल टैग है S T Y L style tag, इसके अंदर हम स्टाइल लिखेंगे, <clears throat> स्टाइल हम इसके अंदर लिखेंगे। लिखना है ब्लॉक के लिए। अब देखिए ब्लॉक ना बहुत तरीके के होते हैं, एक इनलाइन होता है, एक ब्लॉक होता है, एक इनलाइन ब्लॉक होता है, एक नन एंड टेबल होता है, जिसको हम बारी बारी से देखेंगे। फिलहाल एक पैराग्राफ बनाते हैं, उसको ब्लॉक में लिखते हैं। तो ब्लॉक बनाने के लिए हमको पैराग्राफ में लिखना है, तो मैं पी टैग का इस्तेमाल करूंगा। पी टैग यहाँ पे मैंने ओपन किया है, पी टैग यहाँ पे मैंने ओपन किया है और यहाँ पे मैंने पी टैग को क्लोज कर दिया है और पी के बारे में लिखते हैं। देखिए सिंपल आपको करना है display D I S P display, और डिस्प्ले में लिख देना है आपको इनलाइन, यानी कि आपको जो कंटेंट है वो एक लाइन में करना है और बैकग्राउंड कलर पास कर देना है। बैकग्राउंड, बैकग्राउंड मैं यहाँ पे जो है देता हूँ रेड। <clears throat> अब पैराग्राफ हम लिखेंगे यहाँ पे, तो एक पैराग्राफ यहाँ पे लिख देते हैं पी, और पी में लिखते हैं hi this is DurgeshSir, <clears throat> this is DurgeshSir. ये हमने यहाँ पे पी टैग को बंद कर दिया। अब इसको सेव करिए और सेव करने के बाद से Durgesh डॉट HTML में हम चलते हैं, इसे ओपन करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे एक पैराग्राफ जो है वो ब्लॉक में बन के आ गया है। थोड़ा सा चारों तरफ से किनारा आपको छोड़ना है, तो आप क्या करिए पैडिंग लगा दीजिए। पैडिंग, पैडिंग कितना, तो पैडिंग आप कर दीजिए दो पिक्सल, चार पिक्सल, दस पिक्सल, टेन पी एक्स का मैं यहाँ पे कर देता हूँ। ये पैडिंग लग गई। ये एक पैराग्राफ का ब्लॉक बन चुका है। अब हमको क्या करना है, अब मैं आपको एक लिस्ट बनाता हूं और लिस्ट का पूरा का पूरा खेल दिखाता हूं। तो लिस्ट देखते हैं, <clears throat> सॉरी, लिस्ट हमारे पास है यूएल। देखिए लिस्ट दो होते हैं, एक ऑर्डर्ड लिस्ट होता है, एक अनऑर्डर्ड लिस्ट होता है, एक डिफिनीशन टैग भी होता है, डी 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 एल, जो भी आप कहना चाहें। लिस्ट का वीडियो आपको HTML मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं यूएल खोला और यूएल को बंद कर दिया। यूएल मतलब अनऑर्डर्ड लिस्ट। यहाँ पे एल आई आप बनाएं, एल आई, एल आई में आप लिखें, तो मैंने लिखा है एल आई में O N E one L I, L I में टी डब्ल्यू ओ टू और एल आई को आप बंद कर देंगे। ऐसे एक और बना लेते हैं, तीन रखेंगे, एल आई में T H R double E three, L I को हम बंद कर देंगे। ये एल आई मेरा बंद हो गया। अब हम इस एल आई को देखते हैं कैसा बन के आता है। ये हमारा एल आई बन के आ चुका है। देखिए यहाँ पे तो एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन में एल आई बन के आया है। मैं चाहता हूँ कि ये एल आई जो है ना वो एक ही लाइन में आ जाए। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम ग्रुप सिलेक्शन टैग का इस्तेमाल करेंगे, ग्रुप टैग का, ग्रुप सीएसएस का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे यू एल एल आई यानी यू एल और एल आई के ऊपर मैं सीएसएस लगा रहा हूँ और यहाँ तक सीएसएस है मेरा। यहाँ पे हमने लिख देना है डिस्प्ले, डिस्प्ले क्या इनलाइन, display इनलाइन। सेव कर देना है, रिफ्रेश कर देना है। ये देखिए तीनों का तीनों एक ही लाइन में आ गया है, एक ही लाइन में आ गया है। मार्जिन दे दीजिए, थोड़ा सा मार्जिन देते हैं। मार्जिन कितने पिक्सल का, टेन पी एक्स का मार्जिन टेन पी एक्स का हमने दे दिया। ये हमारा एक बन के, आ, लिस्ट बन के डिस्प्ले हमारा लिस्ट बन के आ गया है। और इसमें आप देखेंगे तो अलग-अलग तरीके से यहाँ पे तीन जो है हमारे पास लिस्ट दिखाई दे रहे हैं जो कि एक ही लाइन में हैं। अब हम देखेंगे ये तो डिस्प्ले इनलाइन हो गया, एक लाइन में करने के लिए हम मेन्यू वगैरह बनाते हैं तो उसे भी एक लाइन में करते हैं। सपोज कि एक डिवीज़न के लिए मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ आपको, तो डिवीज़न का टैग यहाँ पे लिखते हैं और डिवीज़न के लिए सीएसएस पहले लिख देते हैं। तो यहाँ पे D I V div, div खुला, डिव खुला नहीं, डिव का सीएसएस लिखना है तो हम डिव लिखेंगे, D I V div, body उसकी खोलेंगे और बॉडी को बंद कर देंगे। डिव का विथ कितना है, W I D T H width, width ले लीजिए कितना, तो सौ पी एक्स कॉलन सौ पी एक्स। हाइट, हाइट ले लीजिए कितना, तो टेन पी एक्स, टेन ज़्यादा कम हो जाएगा, ये ले लीजिए फोर्टी पी एक्स, ठीक है। ये डिफ उसका विड्थ हाइट हम सेट करते हैं और उसके बाद से background colour, background dash colour, background colour, colour क्या देना है, तो C Y A N cyan background colour दे दिया हमने, और कलर, कलर हमने दे दिया वाइट, कलर वाइट दे दिया। फॉन्ट साइज यहाँ पे टेक्स्ट अलाइन, अलाइन सेंटर कर देंगे, सेंटर, टेक्स्ट का size, font size, font size दे दीजिए टेन, टेन पी एक्स। ये एक डिवीज़न हमारा बन के आ गया है। अब डिवीज़न को यहाँ पे बनाइए और समझते हैं डिवीज़न। तो डिवीज़न के लिए हम अलग से यहाँ पे कोडिंग लिखेंगे। तीन डिवीज़न बना लेते हैं यहाँ पे, या तीन चार जितना बनाना हो तो एक डिवीज़न यहाँ पे बना लेते हैं। डिव-, डिवीज़न यहाँ पे बन गया है हमारा। <clears throat> और इस डिवीज़न के अंदर लिखना है M E N U menu one, D I V बंद कर दिया हमने। कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, चार पांच बना लेते हैं इसको। Copy and paste, paste, paste and also paste. Menu one two three four five, two three four and five. Save करते हैं, रिफ्रेश करते हैं तो डिवीज़न बन के आपका यहाँ पे सामने आ गया है। डिवीज़न बन के आ गया है। बॉर्डर डालिए, थोड़ा सा समझ में आए। तो अभी देखिए डिवीज़न बनाया हमने, बॉर्डर नहीं डाला है, बॉर्डर डाल देते हैं डिवीज़न में। ये डिवीज़न यहाँ पे खुला है, यहाँ पे लिखिए बॉर्डर, बॉर्डर, बॉर्डर जो है वो थ्री पी एक्स का बॉर्डर लगा दिया हमने, सॉलिड, सॉलिड, और कलर उसका दे दिया है मैंने ब्लू। सेव कर देते हैं। ये डिवीज़न आपके सामने बन के आ गया है। बहुत बड़ा बड़ा बन गया है, थोड़ा छोटा हम कर देते हैं। तो, आ, छोटा करने के लिए साइज़ कम करेंगे, तो यहाँ पे हंड्रेड पी एक्स की जगह जो है हम कर देते हैं इसे फिफ्टी पी एक्स और इसे कर दीजिए टेन पी एक्स। सेव, रिफ्रेश। ये हमारा मेन्यू बन के आ गया है। मार्जिन और अलाइनमेंट हम इसे दे देंगे, तो मार्जिन आप दे दीजिए और सिर्फ मार्जिन देते हैं। मार्जिन, मार्जिन, मार्जिन यहाँ पे आप दे देंगे कितना, तो टेन पी एक्स का मार्जिन है, इसमें टेन पी एक्स की मार्जिन दे दीजिए। ये मार्जिन टेन पी एक्स का हो गया, देखिए कैसे अलग अलग हो गया। टेन पी एक्स के मार्जिन के बाद से पैडिंग भी लगा देंगे। पैडिंग, पैडिंग कितना, तो ये भी टेन पी एक्स का, पैडिंग भी टेन पी एक्स थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, ज़्यादा हो जा रहा है। टेन पी एक्स नहीं, पैडिंग टू पी एक्स का कर दीजिए, टू पी एक्स पैडिंग। ये हमारा मेन्यू बन के आ गया है। अभी ये क्या है ना, ये सबके लिए अलग अलग है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक ही लाइन में कर देंगे। कैसे कर देंगे भैया, तो एक कोड बस लिखना है एक लाइन का, display inline, inline save कर देना है। और यहाँ पे आएंगे तो ये आपका मेन्यू देखिए, यहाँ पे मेन्यू अलग अलग बन के आ गया है। अगर आप चाहें थोड़ा सा और भी इसे अच्छा करना तो कलर और भर दें, बैकग्राउंड कलर भर दें, बाकी और भी चीज़ें इसमें आप कर सकते हैं। तो ये इनलाइन का पूरा का पूरा एग्जाम्पल है। अब इनलाइन के बाद से आप चाहते हैं कि आपका जो है ये जो बना है इनलाइन में CSS आपका डिवीजन में बना है, इसे मैं आपको ब्लॉक में करके दिखाता हूँ। तो एक और हमारे पास डिस्प्ले प्रॉपर्टी होता है जिसको कहते हैं ब्लॉक। ब्लॉक सेव करिए और रिफ्रेश करेंगे तो ये देखिए ब्लॉक बन के आ गया। जो हमने पहले बनाया था वो ब्लॉक में बन के आ गया है। तो यहाँ पे जो है मार्जिन और पैडिंग है, नहीं तो एक पूरे ब्लॉक में बन के आता। तो यहाँ पे ये ब्लॉक प्रॉपर्टी है हमारे पास। ब्लॉक के बाद से इनलाइन ब्लॉक भी होता है एक। तो यहाँ पे आप लिखेंगे inline dash block, inline dash block, तो ये आपके एक ब्लॉक में बन के आ जाएगा। रिफ्रेश करें तो इनलाइन ब्लॉक में बन के आ जा रहा है। तो अब देखिए इतनी चीज़ें हैं लेकिन ब्लॉक में बन के आ रहा है। अब इसके बाद से थोड़ा सा मार्जिन में कम करता हूँ। ये आपका जूम यहाँ पे कम किया मैंने, ये आपका एक पेज में बन के मेन्यू कितना अच्छे से आ रहा है। इसके बाद से आप चाहें तो इनलाइन टेबल भी कर सकते हैं, inline table, inline table save करें, रिफ्रेश करें, तो ऐसे ही थोड़ा मेजर चेंजेस नहीं होगा क्योंकि एक लाइन में ही हो रहा है। तो ये जो है हमारा पूरा पूरा डिस्प्ले प्रॉपर्टी है। आप L I O L, div, N A V, nav से भी आप इसे बना सकते हैं। बनाए मेन्यू और इम्प्लीमेंट करें अपने प्रोग्राम में। और अगर आपको कुछ डिस्प्ले नहीं करना है तो यहाँ पे नन स्टाइल भी पास कर सकते हैं जिससे डिस्प्ले नहीं आएगा। तो डिस्प्ले अगर आप नन करना चाहते हैं या हिडन करना चाहते हैं तो बहुत आसान तरीका है कि डिस्प्ले के आगे आप नन लगा दें, डिस्प्ले के आगे यहाँ पे नन लगा दें, नन, डिस्प्ले नन। सेव करें, रिफ्रेश करें, सब कुछ गायब हो जाएगा। तो आप ऐसे इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, मैं कंट्रोल ए करता हूँ तो भी नहीं दिखाई देता है। तो आप ऐसे इसे लगा के और इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, चला सकते हैं पूरे प्रोग्राम को। बने रहें मेरे साथ अगले प्रोग्राम के लिए। मैं हूं DurgeshSir. Like share subscribe जरूर करें। Thanks for watching.